HPSSC staff nurse 2022 के लिए हम बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो डिस्कस करने वाले हैं। टोटल 200 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। मॉडल क्वेश्चन पेपर होगा HPSSC staff nurse के लिए। अगर टेस्ट सीरीज़ आप परचेज़ करना चाहो HPSSC staff nurse exam के लिए तो एक बार व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना। यहाँ पे नंबर दिया गया है nine eight one six four zero one seven six seven. बाकी स्टडी मटेरियल वगैरह जो है वो भी प्रोवाइड करवाया जाएगा व्हाट्सएप पर, तो एक बार मैसेज करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं जो भी आपका डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है उसके रिगार्डिंग। पहला क्वेश्चन है, a baby should be on the lookout for bronze baby syndrome when she is getting. तो इसके लिए कौन सी थेरेपी जो है वो हमें देखने को मिलती है? इसको बोलते हैं फोटोथेरेपी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। हर एक क्वेश्चन को खुद अटैम्प्ट करना, वीडियो को पॉज करके चेक करते रहना कि कौन कौन से क्वेश्चंस आपको आ रहे हैं, कौन कौन से नहीं। साथ में टॉपिक्स भी निकालते रहना वीडियो को पॉज करके अगर आप निकाल सकते हो। नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम जो है इंडिया में कब लॉन्च हुआ था? तो ये उन्नीस सौ बावन में। डी ऑप्शन सही है, 1952। What is the full form, full name of ELISA? Important है, कमेंट करके बताइएगा एलिसा जो है यह किसके लिए इम्पोर्टेंट है। एलिसा टेस्ट जो है कब करते हैं? तो एलिसा का मतलब होता है enzyme linked immune sorbent assay. तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है। When antibodies are made inside the infected body, infected body जो है उसके अंदर ही अगर एंटीबॉडीज़ हमें देखने को मिले तो इसको क्या बोलते हैं? इसको एक्टिव इम्यूनिटी हम बोलते हैं। बी ऑप्शन सही है। Which of the following diseases is not spread by airborne particles? मतलब हवा में कौन सी बीमारियां जो हैं ये नहीं फैलती इन ऑप्शंस को देख के। मीजल्स, चिकन पॉक्स, ट्यूबरक्लोसिस ये कंटेजियस डिसीजेज हैं, वेयर एज ये जो पोलियोमेलाइटिस जो है ये दोस्तों हवा में फैलने वाली बीमारी नहीं है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। Boiling of water kills all bacteria except one. जितने बैक्टीरियाज हैं सारे मर जाते हैं जब 100 डिग्री सेल्सियस जो है यहाँ पे टेम्परेचर होता है पानी का, वाटर का। लेकिन दोस्तों यहाँ पे स्पोर्स जो है इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो डी ऑप्शन सही है। आगे हम जीके सेक्शन भी डिस्कस करेंगे जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, जिसमें हिंदी होती है, इंग्लिश होती है, रीजनिंग होती है एंड सो ऑन। तो वीडियो को बस लास्ट तक देखते रहना। 200 क्वेश्चंस हैं, आपको एक आइडिया लगेगा छोटा सा कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है दस अप्रैल को, उसमें आपका कितना स्कोर आएगा, कितनी परेशानी आपको आने वाली है आने वाले टाइम में। Infection from the hospital while the patient is in the hospital is called. तो इस इन्फेक्शन को हम क्या बोलते हैं?
इसको बोलते हैं नोसोकोमियल इन्फेक्शन। ये क्वेश्चंस बार बार पूछे गए हैं, उन्हें ही हम डिस्कस कर रहे हैं। On what principle is Jean Piaget's theory based? तो जीन पियाजे की थ्योरी जो है किसके ऊपर, किस प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड है? इस थ्योरी को बोलते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट। ठीक है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर ये थ्योरी है जो जीन पियाजे हैं। The classical conditioning theory of learning has been propounded by. Classical conditioning theory जो है लर्निंग की, तो ये किसके द्वारा दी गई है? ये दी गई है इवान पावलोव के द्वारा। बी ऑप्शन सही है। सारे ऑप्शंस को ध्यान से देखो और फाइंड आउट करो कौन सी डिसीज़ जो है लूज के द्वारा स्प्रेड नहीं की जाती है। तो एपिडेमिक टाइफस जो है ये भी, उसके बाद रिलैप्सिंग फीवर जो है ये भी, और ट्रेंच फीवर जो है ये भी, ये स्प्रेड होते हैं लूज के थ्रू। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्यू फीवर जो है ये इसके द्वारा नहीं फैलता है। बी ऑप्शन सही है। Failure to properly dispose of the excreta spreads the disease by the following methods except for which one. अगर दोस्तों जो एक्सक्रीटा है उसको डिस्पोज किया अच्छे से नहीं जाए तो बेसिकली जो डिसीज़ वगैरह हैं वो स्प्रेड होती हैं। कुछ एक मेथड्स यहाँ पे दिए गए हैं, तो इनमें से कौन सा मेथड जो है नहीं है इसमें, बाकी तीन जो हैं ये हैं और एक नहीं है। तो ये कंटेमिनेटेड वाटर, कंटेमिनेटेड फूड और कंटेमिनेटेड सॉइल, ये तीनों मेथड्स हैं, लेकिन कंटेमिनेटेड एयर नहीं है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही है। Excess of which of the following in water leads to pigmentation of the skin. Skin में पिगमेंटेशन हमें देखने को मिलती है अगर ज़्यादा हो जाए इनमें से, और साथ में हमें मेलानोसिस, एक्सेसिव केराटोसिस जो है ये भी हमें देखने को मिलता है। तो ये आर्सेनिक ज़्यादा हो जाए, ज़्यादा मात्रा में, तो ऐसा होता है। सी ऑप्शन सही है। All of these are plasma proteins found in the blood except for which one. मतलब तीन जो हैं ये आपको देखने को मिलते हैं प्लाज्मा प्रोटीन्स ब्लड में, लेकिन एक नहीं। तो जो नहीं है वो कौन सा है? यह है दोस्तों myosin. All of the following bones are found in the hand except for which one. तो हाथ में दोस्तों आपको कार्पल बोन्स भी देखने को मिलती हैं, मेटाकार्पल्स भी देखने को मिलती हैं, उसके बाद फ्लेंजेस जो हैं ये भी देखने को मिलती हैं, लेकिन कैल्केनियस जो है ये देखने को नहीं मिलती। तो कमेंट करके बताना ये जो कैल्केनियस है ये कहाँ पे मौजूद होती है ये वाली बोन। नेक्स्ट है एरोबिक रिस्पिरेशन जो है ये किसके द्वारा हमें देखने को मिलती है? तो ये माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा।
Which one of these is a function of the liver? Liver का काम क्या है? ये दोस्तों प्लाज्मा प्रोटीन्स जो होते हैं उनको सिंथेसाइज करता है। तो synthesis of plasma proteins is a function of the liver. Next question, the secretion of pancreatic juice is stimulated by which of the following? जो पैनक्रियाटिक जूस होता है उसकी सिक्रेशन जो है इसको स्टिमुलेट करता है क्या? तो इसको बोलते हैं हम कोलेसाइटोकिनिन। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम्स में आया है, नर्सिंग या फिर जो भी है। The gland which disappears in adulthood but remains functional in children is, तो ये थाइमस बेसिकली होती है। और किसी भी, अ, क्वेश्चन में डाउट लगे, बेसिकली हम जो क्वेश्चंस के आंसर्स डिस्कस कर रहे हैं ये ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि किसी भी क्वेश्चन में कोई गड़बड़ है तो आप सीधा व्हाट्सएप करके बताइए कि सर इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, और एक्सप्लेन भी करिए। अगर आप बता रहे हो कुछ तो उसके पीछे रीज़न भी बताइए कैसा है इसलिए है। 9816401767। Next question, it is the only gland in the human body, मतलब हमारे शरीर में सिर्फ ये ग्रंथि है which has both endocrine and exocrine properties. Endocrine भी और एक्सोक्रीन, अ, ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ हमें देखने को मिलती हैं, वो पैनक्रियाज होता है दोस्तों। डी ऑप्शन यहाँ पे सही है। The difference between systolic and diastolic blood pressure is called, तो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर में जो डिफरेंस होता है उसी को हम पल्स प्रेशर बोलते हैं, तो बी ऑप्शन सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एपिडेमिक ड्रोप्सी जो है यह किसके कारण होती है? तो ये होती है दोस्तों सैंगनरीन के कारण, तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। Most, most important question, cobalt is found in which of the following vitamins? Cobalt हमें विटामिन बी ट्वेल्व में देखने को मिलता है। Protein content in human milk is, human milk में बेसिकली 1.1 ग्राम पर 100 एम एल जो है ये प्रोटीन देखने को मिलता है, तो ए ऑप्शन। और ऐसे क्वेश्चंस तो बार-बार आते हैं एग्जाम्स में। Which of the following is the proper way to inject insulin? अगर आप अच्छे से इंसुलिन जो है उसको इंजेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो प्रॉपर वे है उसको हम बोलते हैं सब क्यूटेनियस, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। According to Maslow's human needs hierarchy the highest level of need is, need मतलब हमारी ज़रूरतें जो हैं उसका जो हाईएस्ट लेवल है उसको हम सेल्फ एक्चुअलाइजेशन बोलते हैं, तो D option.
For a burn patient, अगर कोई मरीज जो है वो जला है, the nurse should assess the following in the initial stage. तो नर्स को क्या करना चाहिए, उसको एसेस क्या करना चाहिए? तो एसेस करना चाहिए हाइपरनेट्रेमिया। तो यहाँ पे C option. At what angle is the intradermal injection given? तो जब आप इंट्राडर्मल इंजेक्शन देते हैं तो उसके लिए एंगल जो है, मतलब जो सिरिंज वगैरह है, तो 15 डिग्री एंगल होना चाहिए। The recommended daily energy intake of an adult heavy working pregnant women is, अगर कोई काम करती है और प्रेग्नेंट है कोई लेडी, तो उसके लिए बेसिकली डेली एनर्जी जो है वो 2900 कैलोरीज होनी चाहिए। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है। After a dog bite the wound, uh, should be cleaned with, तो जख्म जो है ये साफ़ करना चाहिए साबुन और पानी से, soap and water. What will you do when caring for a person with a epileptic seizures? अगर आप क्योर कर रहे हो, ठीक कर रहे हो किसको, ऐसे पर्सन को, अ, जो एपिलेप्टिक सीजर्स से प्रभावित है, तो उसके लिए दोस्तों क्या-क्या करोगे? जो भी उसको हर्ट करेगा उसको आप कम से कम करने की कोशिश करोगे, अवॉइड करोगे इन चीज़ों को। आप कपड़ा वगैरह जो है उसको गोल करके उसके, अ, दांतों के बीच में रखने की कोशिश करोगे और कोशिश करोगे कि वो हिले ना। तो यहाँ पे all of the above. A patient is returned to his room after an esophagoscopy. तो ये जो एसोफेगोस्कोपी है उसके बाद अपने रूम में कोई, अ, आता है कोई पेशेंट, बिफोर गिविंग फ्लूइड्स, तो फ्लूइड्स से पहले, अ, जो है नर्स जो है उसको प्रायोरिटी, अ, किस चीज़ को देनी चाहिए पेशेंट की, किस असेसमेंट को, तो जो गैग, अ, रिफ्लेक्स है उसको असेसमेंट पहले देनी चाहिए। Next question, for a patient with Crohn's disease, अगर, अ, किसी पेशेंट को क्रोहन्स, अ, डिसीज़ है, the medical surgical nurse recommends a diet, तो उसके लिए डाइट वगैरह जो है वो क्या हन-, होनी चाहिए? तो फाइबर की कमी होनी चाहिए, मतलब लो इन फाइबर और प्रोटीन्स और जो कैलोरीज हैं ये ज़्यादा होनी चाहिए, low in fibre and high in protein and calories. In which disease morphine should not be given, किस डिसीज़ में मॉर्फिन जो है बिल्कुल मना होता है इसको कि नहीं देनी है, तो यह है दोस्तों ब्रोंकियल अस्थमा, तो बी ऑप्शन यहाँ पे।
T N M classification system is used in clinical staging of, तो जो क्लिनिकल स्टेजिंग इस डिसीज़ में होती है वो कैंसर है, जिसमें T N M classification system हमें देखने को मिलता है। Next question, important nursing interventions when caring for a patient with hyponatremia include. जब किसी पेशेंट को हाइपोनेट्रीमिया है, ठीक है, और कोई भी नर्स जो है उसकी केयरिंग कर रही है, तो उस केयर में क्या-क्या चीज़ इन्वॉल्व होनी चाहिए, इंक्लूडेड क्या होना चाहिए, तो आइसोटोनिक सैलिन जो है वो प्रोवाइड करना चाहिए उसे नर्स को। The risk for vertical transmission of H I V is higher in, तो सबसे ज़्यादा रिस्क कहाँ पे होता है वर्टिकल ट्रांसमिशन एच आई वी, तो ये दोस्तों इंट्रानेटल पीरियड में होता है, तो बी ऑप्शन सही है। The medium of anaphylactic shock is, ये जो दोस्तों एनाफाइलैक्टिक शोक है तो इसका मीडियम जो होता है वो होता है हिस्टामिन, तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही है। Which test is not use to diagnose neurological problems, तो ईईजी जो है इसका भी यूज़ किया जाता है, सीटी स्कैन का भी यूज़ किया जाता है और लंबर पंक्चर जो है उसका भी यूज़ किया जाता है, जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं उनको डायग्नोस करने के लिए, लेकिन ईसीजी का नहीं, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है। A fracture in which there is no break in the skin is called, ऐसा फ्रैक्चर जिसमें जो स्किन जो है उसमें कोई ब्रेक नहीं है उसको हम क्लोज्ड फ्रैक्चर बोलते हैं, B option. In which of the following conditions does intraocular pressure increase, तो ऐसी कौन सी कंडीशन जो होती है जिसमें इंट्राओकुलर प्रेशर जो है ये बढ़ता है, तो इसको हम ग्लोकोमा बोलते हैं, B option. The darken and rotting tissue, ऐसा टिश्यू जो डार्कन है और रोटिंग है, in which the circulation of blood is not happening is called, जिसमें ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रही है, तो इसको हम दोस्तों गैंग्रीन बोलते हैं, तो C option. Which of the following is not a symptom of heat stroke, तो बेसिकली जो सिम्टम हीट स्ट्रोक है उसमें 106 फ़ारेनहाइट बॉडी टेम्परेचर होता है, रैपिड पल्स रेट होती है, हॉट एंड ड्राई स्किन होती है, लेकिन स्वेटिंग प्रोफ्यूजली नहीं होता। तो यहाँ पे तीन ऑप्शंस जो हैं ये सिम्टम है हीट स्ट्रोक के, लेकिन स्वेटिंग प्रोफ्यूजली नहीं, तो डी ऑप्शन ही सही क्योंकि यहाँ पे नोट बताया गया था।
Trachoma is an infection of which organ? किस ऑर्गन में ये इन्फेक्शन हमें देखने को मिलती है? तो ये आई में। What is the main drug given in acute anaphylaxis reaction? तो बेसिकली ये ड्रग जो है, जो किसी एक्यूट एनाफिलेक्सिस रिएक्शन में होता है, ये एड्रेनालिन होता है। तो एड्रेनालिन आपको याद रखना है। Which part of the digestive system is involve in cystic fibrosis? तो सिस्टिक या फिर साइटिक फाइब्रोसिस जो है, इसमें जो बेसिकली हमारी बॉडी का पार्ट, डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट इन्वॉल्व होता है, वो पेनक्रियाज होता है। What is the main causative organism for peptic ulcer? ये जो दोस्तों पेप्टिक अल्सर होता है, इसमें बेसिकली जो कारण होता है वो क्या होता है, इसको बोलते हैं हेलिकोबैक्टर पिलोरी। तो ये आपको याद रखना है। Next question, lateral deviation of vertebral column is known as. ये जो लेटरल डेविएशन होती है, जो वर्टेब्रल कॉलम होता है, इसको हम स्कोलियोसिस बोलते हैं। The most important type of dementia is, तो ये अल्जाइमर्स डिसीज जो होती है ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रकार है किसका, डेमेंटिया का। The best indicator of replacement breeding is, तो बेस्ट इंडिकेटर जो होता है रिप्लेसमेंट ब्रीडिंग का, इसको एन आर आर यानी कि नेट रिप्रोडक्शन रेट हम बोलते हैं। All vaccines are stored at the primary health centre in, तो आइस लाइंड रेफ्रिजरेटर जो होता है वहाँ पे। On giving a contraceptive pill, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो है उसको देते time the health worker will ask about the following symptoms except one. तो जितने भी यहाँ पे सिम्टम्स हैं, तीन जो हैं, जैसे कि प्रिक इन लेग मसल या calf, headache, swelling of foot, तो ये सारे के सारे जो हैं हेल्थ वर्कर जो है ये बोलती है, ठीक है, सिम्टम्स को कि आपको ये सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, लेकिन वेट लॉस नहीं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है क्योंकि क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि इसके अलावा, तो weight loss. All of the following are managerial functions of a community health nurse except one. दोस्तों ये जो कम्युनिटी हेल्थ नर्स होती है उसके जो मैनेजरियल फंक्शंस होते हैं वो होते हैं to assist in the training of nursing and health workers, making plans और असेसमेंट, लेकिन यहाँ पे मॉनिटरिंग नहीं होता, तो सी ऑप्शन सही है। Which of the following is not an injectable contraceptive? तो इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव इनमें से कौन सा नहीं है? डी एम पी ए भी है, नेट ई एन भी है, D M P A S C भी है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोजेस्टासर्ट है ये नहीं है, तो डी ऑप्शन यही सही है, यहाँ पे नोट बताया गया था। The blue colour of the vaginal mucosa during pregnancy is a sign of, तो ये किसका साइन होता है? ये होता है दोस्तों Chadwick sign. The instrument used to assess the length and position of the uterine cavity is, तो ये जो यूट्रिन कैविटी होती है दोस्तों, इसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है इसकी लेंथ और पोजीशन को एक्सेस करने के लिए, तो इसको हम बोलते हैं uterine sound. Next question, what is the colour of blood in placenta previa? तो ब्लड का कलर कैसा हमें देखने को मिलता है? ये दोस्तों ब्राइट रेड देखने को मिलता है, ठीक है, जब प्लेसेंटा प्रेविया हमें देखने को मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, लेमिनेरिया टेंट जो है ये है, तो ये दोस्तों हाइग्रोस्कोपिक ऑस्मोटिक डिलेटर है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। Women infected with human papilloma virus are likely to be at risk of, किसके रिस्क में होती है दोस्तों? तो सर्वाइकल कैंसर जो है उसके रिस्क में होती है, ठीक है, अगर कोई वीमेन जो है इफेक्टेड है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस से। The latent phase of photograph in primipara is approximately, तो ये आठ घंटे की ड्यूरेशन है, तो ए बी ऑप्शन इसका सही है। Next question, the source of H C G, तो एच सी जी का सोर्स जो होता है वो होता है सेंसिटियो ट्रोफोब्लास्ट, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। फुल फॉर्म आपको बतानी है बी एफ एच आई की, तो सही आंसर है baby friendly hospital initiative. Sequence of taking vital sign in a newborn infant is, newborn infant जो होता है उसमें जो वाइटल साइन लेने की सीक्वेंस होती है आ, तो उसको क्या बोलते हैं?
बहुत ही दोस्तों रेस्पिरेशन, टेम्परेचर, पल्स, तो ये बेसिकली साइन है। A patient has adequate speech amount, अगर कोई पेशेंट है उसमें एडिक्वेट स्पीच अमाउंट है but content provides little information, और जो कंटेंट वो प्रोवाइड कर रहा है वो उसमें इंफॉर्मेशन कम है, that patient is suffering from, तो उस पेशेंट को मतलब क्या प्रॉब्लम है, तो उसको दोस्तों पोइट्री ऑफ आइडिया जो है उसकी प्रॉब्लम है। Physiological anaemia during pregnancy is a result of, physiological anaemia जो है प्रेगनेंसी के टाइम में, तो ये किसका रिजल्ट है, जब ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, तो D option. Medical treatment of coronary artery disease include which of the following procedure, तो कौन सा प्रोसीजर जो है वो हमें देखने को मिलता है जब हम मेडिकल ट्रीटमेंट करते हैं कोरोनरी आर्टरी डिसीज़ का। ओरल मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन सही आंसर है B option. Warm dry pink skin is seen in, तो ये हमें कहाँ पे देखने को मिलती है, वार्म ड्राई पिंक स्किन, ये न्यूरोजेनिक शॉक जो है उसके टाइम में देखने को मिलती है। अपने मार्क्स भी चेक करते रहना साथ साथ में कि आप स्कोर कितना कर रहे हो, कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं और कितने गलत। और वीडियो क्लास में हम कट ऑफ भी बताएंगे कि अगर इतने क्वेश्चंस में से आपके इतने क्वेश्चंस सही हुए लगभग, तो आपकी तैयारी जो है अच्छी है या फिर उसमें कोई और ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। Accumulation of lead in the body में कोज, अगर इकट्ठा हो जाए लेड जो है आपकी बॉडी में, तो इससे दोस्तों जो नर्व्स जो हैं उनमें, अ, वीकनेस आ सकती है, weakening of nerves. Which of the following priority for a patient diagnosed with pneumonia, तो इनमें से, अ, जो प्रायोरिटी है, अगर इसको निमोनिया है तो डायग्नोस्ड ये प्रायोरिटी जो है वो है risk of infection. Quarantine means healthy individuals after exposure to disease are kept under observation for longest incubation period of that disease. Quarantine is a method of, तो ये बेसिकली प्राइमरी प्रिवेंशन मेथड है, तो बी ऑप्शन सही है। Site of BCG vaccination is, तो ये दोस्तों बेसिकली लेफ्ट डेल्टोइड है। A patient comes to PHC with signs of clotting problems, मतलब, अ, चोट लगती है तो उसको प्रॉब्लम होती है, खून नहीं रुकता उसका। The community health nurse suspects the cause of this problems is, तो किस चीज़ की, अ, किस विटामिन की कमी होती है, तो डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन के।
Which of the following is the commonest complication of mumps in adults? तो बेसिकली जो मम्प्स होते हैं एडल्ट्स में, तो उसमें कॉमनेस्ट कॉम्प्लिकेशन जो है वो है ऑर्चिटिस और उफोरिटिस। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। रिकमेंडेड और acceptable concentration of fluorine in drinking water is, तो कितना रिकमेंड या फिर उसको एक्सेप्ट हम कर सकते हैं कंसंट्रेशन जो है फ्लोरीन की किसी ड्रिंकिंग वाटर में, तो ये दोस्तों वन पी पी एम है। The following activity is considered adulteration. तो अडल्ट्रेशन हम कब बोलेंगे? Removal of some vital element, mixing and addition of toxicants, concealing the quality, यानी कि all of the above. Which type of diet is recommended for a client with cardiovascular disease and obesity? मोटापा है और साथ में कार्डियोवैस्कुलर डिसीजेस है, तो उनको हम कैसी डाइट जो है रिकमेंड करेंगे? तो ये इजी है दोस्तों, लो फैट डाइट जो है उसको हम रिकमेंड करेंगे। क्वेश्चन है the following mineral element is essential for the synthesis of insulin and its deficiency cause growth failure, sexual, sexual infantilism in adolescents and delayed wound healing. तो ये मिनरल जो है ये जिंक है दोस्तों, ये एसेंशियल है। A failure in professional duty, failure कहाँ पे देखने को मिल रही है? प्रोफेशनल ड्यूटी में। प्रैक्टिस और skill that leads to injury और हार्म टू the patient, मतलब कोई पेशेंट है उसको ही मतलब इंजरी या फिर नुकसान हमें देखने को मिले, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम माल प्रैक्टिस बोलते हैं। ये ऑप्शन सही है। Which regulatory body is associated with the registration of nurses in the state? जो भी नर्सेज हैं किसी भी स्टेट में तो उनको रजिस्टर करना है, तो उसके लिए जो रेगुलेटरी बॉडी है वो है स्टेट नर्सिंग काउंसिल। नेक्स्ट है हीमेटोपिसिस जो है अडल्ट में कहाँ होती है? तो रेड बोन मैरो में होती है, तो ए ऑप्शन। नेक्स्ट है बार्थोलिन्स ग्लैंड जो है ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है? वेजाइना में, A option. Which teeth are used for crushing and grinding of food, मतलब चबाना है या फिर जो भी है मेन काम होता है किसका? ये प्रेमोलर एंड मोलर जो टीथ होते हैं उनका काम होता है दो, क्रशिंग और grinding.
The rate of drug absorption is greatest in the drug absorption rate जो है सबसे ज़्यादा हमें स्मॉल इंटेस्टीन में देखने को मिलती है, तो स्मॉल इंटेस्टीन आपको याद रखना है। The P wave on the electrocardiogram corresponds to, तो ये एट्रियल डीपोलराइजेशन जो है इससे संबंध होता है इसका, पी वेव जो होती है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में। उसके बाद मैच्योरेशन डिफेक्ट जो है किसमें, आरबीसी में, रेड ब्लड सेल्स में, तो ये कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये दोस्तों फोलिक एसिड और विटामिन बी जो है उसकी डिफिशियंसी से ऐसा होता है मैच्योरेशन डिफेक्ट आरबीसी में। उसके बाद नेक्स्ट है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया स्टैंड्स फॉर, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है reduced platelet count. All of the following hormones are secreted from the anterior pituitary except, तो तीन जो हैं ये दोस्तों सिक्रेट किए जाते हैं ये हॉर्मोन्स कहाँ से, ये एंटीरियर पिट्यूटरी जो है, लेकिन एक नहीं। तो सबसे पहले तो जी एच है और टी एस एच जो है और एफ एस एच जो है ये बेसिकली सिक्रेट किए जाते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से, लेकिन यहाँ पे जी एन आर एच जो है ये नहीं, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही है। Which body system is most commonly electrolyte imbalances, तो ये जो यहाँ पे न्यूरोमस्कुलर सिस्टम है ये दोस्तों मोस्ट कॉमनली इलेक्ट्रोलाइट करता है इम्बैलेंसेस को। Next question, the fibrous tissue connecting bone to bone is called. Bone और बोन को कनेक्ट करना है तो टिश्यू जो है उसको हम लिगामेंट बोलते हैं, डी ऑप्शन, और बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। Which of the following is secreted through lacrimal gland, तो लैक्रिमल ग्लैंड के थ्रू जो है सिक्रेट किया जाता है, आ, उसको हम टीयर्स बोलते हैं। The blood vessel which connect the artery and vein, artery और वेन को कनेक्ट करने के लिए कैपिलरी जो है आ, इसको हम टर्म करते हैं, तो ये ब्लड वेसल होता है। In following which is the most abundant cation in extra cellular flood fluid, तो ये होता है एन ए प्लस यानी कि sodium plus.
Total number of intercostal muscles are, most important question, तो 11 पेयर्स होते हैं ये। Exchange of gases in internal respiration takes place, तो ये कहाँ पे, अ, होती है, अ, एक्सचेंजमेंट? तो ये लंग्स और एनवायरनमेंट के बीच में होती है, between blood vessels and tissues, तो सी ऑप्शन सही है। Next question, if the incisional area of an abdominal, uh, surgery is big, what is possible to happen when abdominal muscles contract and, uh, increases intra-abdominal pressure? तो क्या होगा? तो होगा दोस्तों डेहिसेंस, तो बी ऑप्शन इसका। अगर इंसिजनल एरिया जो है एब्डोमिनल सर्जरी का बीक है तो पॉसिबली डेहिसेंस जो है वो हमें देखने को मिलता है जब एब्डोमिनल मसल्स जो होते हैं ये इंक्रीज होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर से। Which of the following is a substance, ऐसा सब्सटेंस कौन सा है that decreases pain transmission, जो पेन ट्रांसमिशन जो है उसको डिक्रीज करता है and causes an inflammatory response, और इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स जो है उसका कारण बनता है, तो इसको हम एंडोर्फिन बोलते हैं। The classical substances that increases the sensitivity of pain receptors by enhancing the pain provoking effect of bradykinin is, तो ये सब्सटेंसेस कौन से होते हैं? इनको बोलते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन्स। ये क्लासिकल सब्सटेंसेस होते हैं, इंक्रीज करते हैं सेंसिटिविटी को, किसकी? पेन रिसेप्टर्स की। कैसे एनहांस करते हैं? पेन प्रोवोकिंग इफेक्ट को, किसके? ब्रेडिकिनिन के। तो ये हैं prostaglandins. Most frequent side effect associated with the use of IUCD is, तो यह है दोस्तों एक्सेसिव मेंस्ट्रुअल फ्लो। तो ये सबसे बड़ा, आ, और आमतौर पे होने वाला साइड इफेक्ट है, और ये एसोसिएटेड होता है किसके साथ? आईयूसीडी के यूज़ के साथ। तो एक्सेसिव मेंस्ट्रुअल फ्लो, यह क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। डीपीटी वैक्सीन जो है ये किसको किसको प्रिवेंट करने के लिए दी जाती है? तो डिफ्थीरिया होता है, पर्टुसिस होता है और टेटनस होता है। तो डीपीटी अच्छे से देख लेना। The vaccine given intramuscularly, तो ये डीपीटी ही होती है।
In a hypertensive patient, कोई ऐसा पेशेंट है जो हाइपरटेंसिव है, who is talking taking insulin to treat diabetes, वो इंसुलिन भी ले रहा है डायबिटीज़ के लिए। Which of the following drugs is to be used with extra caution and advice to the patient. तो ये कौन से ड्रग्स होते हैं, इनको हम बोलते हैं प्रोप्रानोलोल ड्रग्स। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ये सही है। Which of the following is recommended along with the intravenous administration of quinine sulfate for treatment of malaria. Malaria जो है अगर उसका ट्रीटमेंट हमें देखने को मिले तो इनमें से कौन सा रिकमेंड करोगे, किसके साथ? Intravenous administration of quinine sulphate. तो ये बेसिकली कैल्शियम ग्लूकोनेट है, डी ऑप्शन। एट्रोपाइन सल्फेट जो है तो ये दोस्तों कॉन्ट्राइंडिकेटेड किया जाता है किसमें, तो ये एक तो ग्लूकोमा में और साथ में पेशेंट विद यूरिनरी प्रॉब्लम। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है बोथ बी एंड सी सही है। Code of ethics for a nurse include except, तो कोड ऑफ एथिक्स जो है हमें तीन देखने को मिल रहे हैं ऑप्शंस में। The primary responsibility of a nurse is to provide care to those people who require it, जिनको ज़रूरत है उन्हें केयर दे। उसके बाद नेक्स्ट है a nurse maintains a cooperative relationship with coworkers, तो साथ में जो भी हैं जो टीम है उसकी उसके साथ अच्छे से काम करें। उसके बाद है the nurse shares with other citizens the responsibility for initiating and supporting action to meet the health needs of the public. जो पब्लिक है जो हेल्थ से रिलेटेड उनकी जो भी नीड्स हैं उनको फुलफिल करे। लेकिन सी ऑप्शन जो है ये कोड ऑफ एथिक्स में नहीं है। A nurse is not responsible for for maintaining highest standard of nursing care, तो ऐसा नहीं है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऐसा नहीं कि नहीं है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। उसके बाद हिस्टीरिया जो है ये दोस्तों न्यूरोटिक डिसऑर्डर है, तो ये अच्छे से देखना, ये डिसऑर्डर्स वगैरह ज़रूर पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। The most common cause of Wernicke encephalopathy is, तो ये जो मोस्ट कॉमन कोज है इसका वो है chronic alcohol use. A drug that is capable of altering the mental functioning is known as, तो मेंटल फंक्शनिंग जो है उसको अल्टर करने के लिए जो ड्रग है वो दिया जाता है, वो कौन सा है? यह है psychoactive drug.
The most common injury among older person, अगर बूढ़े हैं तो उनमें जो सबसे ज़्यादा इंजरी हमें देखने को मिलती है वो हिप फ्रैक्चर है। इम्यूनिटी की जो डेफिनेशन है वही पूछ ली गई है। इम्यूनिटी का मतलब होता है level of resistance of a person to a particular disease. तो डिसीज़ से बचने के लिए जो खुद ही मतलब हमारी बॉडी जो है वो लड़ाई करती है उसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं। Severe muscle wasting, growth failure and loss of subcutaneous fat are features of which of the following. तो ये फीचर किसके हैं? ये दोस्तों मैरास्मस के फीचर्स हैं। Which of the antibody, which of the antidote for streptokinase. तो एंटीडोट जो है किसके लिए? स्ट्रेप्टोकिनेस के लिए यह है amino caproic acid. The first sign of digoxin toxicity is most likely to be. तो फर्स्ट साइन जो है किसका? डिगोसिन टॉक्सिसिटी का, तो ये होता है, uh, इसमें बेसिकली नोजिया हमें देखने को मिलता है और इमेसिस जो है ये हमें देखने को मिलता है। तो डी ऑप्शन। बैक्टीरिया जो है ये टर्म जो है किसने दी है? तो ये दी गई है टर्म, इनका नाम है एहरेनबर्ग। नेक्स्ट है टेस्टोस्टेरोन is secreted by. तो ये जो टेस्टोस्टेरोन जो है ये सिक्रेट किया जाता है किसके द्वारा? लेडिग सेल्स के द्वारा। तो ये लेडिग सेल आपको याद रखना है, ये सिक्रेट करते हैं टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट है सिकल सेल एनीमिया is. तो सिकल सेल एनीमिया जो होता है दोस्तों ऑटोसोमल रिसेसिव इनहेरिटेंस होता है। नेक्स्ट है स्ट्रेप्टोमाइसिन is produced by. तो ये जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है ये प्रोड्यूस किया जाता है स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्राइसियस के द्वारा। तो डी ऑप्शन सही है। Colour coding of bag in hospital to depose dispose human anatomical waste is. तो बेसिकली कलर कोड बैग का किसी भी हॉस्पिटल में जो ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट है उसको डिस्पोज करने के लिए, तो इसका कलर येलो होता है, ए ऑप्शन सही है। तो ये कलर कोडिंग है इस बैग की। As per I N S C norms, जो I N S C norms हैं जी एन एम में, जो जी एन एम स्कूल है जो लाइब्रेरी है दोस्तों, इसमें जो कंफर्टेबल सीटिंग अरेंजमेंट है वो होनी चाहिए। तो वो होनी चाहिए one third of the total strength of the students and teachers in the school. तो उस स्कूल में जितने भी सपोज करो कि 99 टोटल हैं टीचर्स भी और स्टूडेंट्स भी, तो उसमें 33 जो हैं उनके लिए ये सीटिंग अरेंजमेंट होनी चाहिए, comfortable seating arrangement. Mukul, a 3 years old male child has a risk for increased intracranial pressure. तो उसमें रिस्क क्या है? बढ़ता हुआ intracranial pressure. Which of the following nursing action should be used to prevent increased ICP, यानी कि इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर। तो इसके लिए जो एक एक्शन लिया जाता है वो होता है avoid activities which may cause pain and crying, मतलब जिसमें दर्द हो और चीखे बच्चा रोए तो उसको अवॉइड करना है, उन एक्टिविटीज़ को अवॉइड करना है। नेक्स्ट है Deepika, a 20 months old girl child, she is brought to be she is brought to be immunization clinical for DPT booster. तो यहाँ पे डीपीटी बूस्टर जो है वो उसको देने के लिए उसको बुलाया गया है। In following which is the most appropriate route for administering DPT vaccine. तो ये रूट कौन सा है डीपीटी वैक्सीन देने के लिए? तो ये है दोस्तों इंट्रामस्कुलर, सी ऑप्शन सही है। ये लास्ट क्वेश्चन है नर्सिंग से रिलेटेड, तो आपको इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में करना है। और अगर टेस्ट सीरीज़ आपको चाहिए हो, ऐसे ही टेस्ट जिनसे आपको अपनी तैयारी का लेवल पता चले कि हमारी तैयारी कैसी है, तो एक बार ज़रूर व्हाट्सएप कर लेना nine eight one six four zero one seven six seven. यहाँ पे आपको स्टडी मटेरियल वगैरह जो है वो भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, GK section and Hindi, English, reasoning and so on, current affairs वगैरह। तो इसका आंसर जरूर देना। A child is diagnosed with bacterial conjunctivitis, a nurse educate the mother to do all except. तो मदर जो है, मदर को क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो ये आपको पता होना चाहिए। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम फ्यूचर में भी डिस्कस करते रहें और आप तक पहुंचते रहें। जय हिंद, जय हिमाचल।